नमस्कार। पशुपालक भाई, आज मैं बात करूं आपसे, आप अपना भैंस का फार्म, dairy farm कैसे खोल सकते हो, आप एक अच्छा खासा बिजनेस कैसे कर सकते हो, और जब आप भैंस का फार्मिंग करो आपको कितने भैंस से स्टार्ट करना चाहिए, कितना इसका प्राइस होगा। मैं आज आपको 10 टॉपिक पे बात करूंगा जो कि आपके लिए बिल्कुल सही और सटीक होगी, जिससे आपको कभी घाटा नहीं होगा पशुपालक, और मुनाफे के और आपका dairy farm जाएगा। देखिए पशुपालक भाई, जब भी हम भैंस खरीदने जाते हैं तो आप एक चीज़ याद रखना, भैंस आप खरीदो लेकिन उसके नीचे कटरी जरूर होना चाहिए। जब आप फर्स्ट स्टार्टिंग कर रहे हो भैंस फार्मिंग से, उसके नीचे कटरी जरूर होना चाहिए। पहला नंबर आप एक मेरी बात को पॉइंट नोट करना, आप भैंस खरीदने जाओ उसके नीचे कटरी जरूरी है, यानी कि जो उनकी बच्चियां हैं वो फीमेल काफ होना ज़रूरी है। तो आप एक नंबर तो भैंस खरीद के ले आओ, दूसरी नंबर भैंस का कम से कम दूध 12 लीटर होना चाहिए, सुबह शाम मिला के 12 लीटर उसका दूध होना चाहिए। 15 लीटर अगला आदमी बोल रहा है तो उसको आप 12 लीटर पकड़ कर चलो। तो हमने पाँच भैंस को खरीदा, पाँच भैंस को अगर हम कीमत ऐड करते तो अप्रोक्स मार्केट के प्राइस के हिसाब से चार से साढ़े चार लाख रुपए भैंस का कीमत हो रहा है पशुपालक भाइयों। हो सकता है मैंने साढ़े चार लाख बोला, हो सकता है इससे ज़्यादा ही हो, क्योंकि हर नस्ल के ऊपर, हर क्वालिटी के ऊपर डिपेंड है भैंस का प्राइस, ये कोई फिक्स नहीं है। लेकिन मैं अप्रोक्स आपको साढ़े चार लाख का बता रहा हूँ कि पाँच भैंस आपको साढ़े चार लाख तक का पड़ जाएगा पशुपालक भाइयों। हो सकता है इससे कम ही हो, तीन लाख में आपको मिल जाए, हो सकता है दो लाख में मिल जाए, ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैं अप्रोक्स साढ़े चार लाख पकड़ के चला हूँ, ठीक पशुपालक भाइयों। तो हमने पाँच भैंस खरीद लिया भैया, चलो ठीक है, एक नंबर आपने नोट कर लो, आपने पाँच भैंस खरीद लिया साढ़े चार लाख का। अब बात करते हैं इनकम का। देखिए पशुपालक, आप जब भी भैंस खरीदो, भैंस खरीद तो लिया, लेकिन भैंस खरीदने से पहले एक आप डॉक्टर से, आप खुद पर्सनली, जैसे कि मैं एक किसान हूँ, आप पर्सनली खुद गाइड करना, क्योंकि आप छः महीने खुद आप पशु को टाइम देना। आप जितना पशु को लगाव करोगे उतना आपको पशु दूध ज़्यादा देगा पशुपालक भाई। दो नंबर टॉपिक मैंने आपको बताया, ऐसा नहीं कि आपने पशु फार्म, dairy farm खोल दिया और किसी लेबर के भरोसे आप छोड़ रहे हो, यहाँ आपका भैंस बहुत ही नुकसान में जाएगा। क्या पता हो आपको लेबर उसको भैंस को पानी ना दे रहा हो, जहाँ से आपको मिल्क ज़्यादा प्रोडक्शन होता होगा, वो पानी का मेन स्रोत पानी देता है कि भैया हमारा मिल्क बढ़ेगा। जब आप पानी नहीं दोगे तो वो मिल्क कहाँ से बनाएगा। पहला हो सकता है पानी ना देता हो, बांडा ढंग से ना देता हो, आया बस दिया चला गया, दूध निकाला काढ़ा चला गया। लेकिन आपको वहाँ पे प्रॉपर छः महीने गाइड करना है। पांच भैंस आपने लिया, पैसे लगाए, तो आपको प्रॉपर वहाँ पे गाइड करना है छः महीने। छः महीने में क्या हो, आप सीख जाओगे हर एक चीज़ स्टेप, कितना इसमें इनकम हो रहा है, कितना इसमें घाटा हो रहा है, कितना नुकसान हो रहा है। तो ये तो हो गई दो नंबर की बात। तीसरी नंबर बात पशुपालन, आपने जितने भी का, क्या काफ है आपके, यानी जितने भी कटरियाँ, वो कटरियाँ एक भी मरना नहीं चाहिए।
अगर वो कटरियाँ मर गई तो आपका पूरा पूंजी वहीं पे डूब जाता है पशुपालक भाइयों। आप याद रखना, आपको कटरी एक भी मरने नहीं देना है। कटरी को टाइम से डिवार्मिंग, कीड़े मारने की दवाई देना है। कटरी को फीडिंग, जो कि कम से कम एक महीने के बाद आप उसको अच्छा थोड़ा थोड़ा फीडिंग करवाएं, अच्छा अच्छा मान लिया स्टार्टर फीड उसको दें, जो कि मैं ऑलरेडी मैं वीडियो में बता रखा हूँ। वीडियो में प्रॉपर बोलोगे तो मैं बना के भी आपको बता दूंगा। आप उसको प्रॉपर स्टार्टर फीड दें, पचास ग्राम सौ ग्राम उसको फीड स्टार्ट कर दें। और डाइट उसको स्टार्टिंग में हरा चारा ना दें, उसको सूखा चारा से स्टार्टिंग करें। जो आपके काफ है उसको स्टार्टिंग सूखा चारा से करें ताकि वो जल्दी ग्रो करे। हरा चारा उसको पहले कम दें, जब वो धीरे धीरे हरा चारे पर आ जाएगी तो आप फिर से हरा चारा सूखा चारा स्टार्टर मिक्स करके आप उसको धीरे धीरे देना शुरू कर सकते हैं। वैज्ञानिक भी इस चीज़ को मानते हैं। जो हमारे डेयरी फार्म है, पशुपालन बड़े बड़े ब्रीडर हैं, उनको भी पता है कि स्टार्टिंग में हम भैंस की जो कटरियाँ उसको हल्का सूखा चारा ही दिया जाता है, बाद में हम उसको हरा चारा देते हैं। तो ये तो हो गई तीन नंबर बात। आपको आयुर्वेद का, यानी कि मेरे कहने का मतलब औषधि के बारे में मालूम होना चाहिए कि औषधि किस औषधि से दूध बढ़ता है, किस औषधि से हमारे पशु को ये पेट का दर्द, इसका इसका अफरे का बीमारी, इसका मान लो दूध नहीं आ रहा उसका इलाज, इसका मान लो कोई इन्फेक्शन हो गया बॉडी में, थनैला हो गया, उसका इलाज आपको मालूम होना ज़रूरी है। अगर नहीं मालूम है तो मैं वीडियो में ऑलरेडी बता रखा हूँ, आप वहाँ से मेरी वीडियो को देख सकते हो थनैला का इलाज कैसे करना है। ठीक पशुपालक भाई, तो ये चीज़ आपको तीन चीज़ जो कि मेन कॉमन चीज़ हो गया आपको याद रखना है पशुपालक हर हमेशा। उसके बाद चार नंबर की बात करते हैं पशुपालक। चौथे नंबर पर आपको ये चीज़ है कि आप जब भी आप गाय भैंस को खाना दें, किसी भी लेबर के भरोसे ना रखें, यानी कि किसी जो आपने व्यक्ति को रखा है काम पे उसके भरोसे ना रखें। आपने रखा है, चलो सही बात है, आप उस आपको हेल्प करें, लेकिन आप प्रॉपर उसको समझाओ कि आपको टाइम से पानी देना है भैंस को, टाइम से फीड कराना है, फीड भी आप अपने सामने कराओ, पानी भी उसको आप अपने सामने दो, सब कुछ आप जब अपना सामने करो, आपको क्या धीरे धीरे नॉलेज बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। कैल्शियम कितनी मात्रा में देनी है, सौ एम एल पर डे आपको कैल्शियम देना है भैंस को, आपको पर डे मिनरल्स मिक्सर देना है उसको पचास ग्राम। ठीक पशुपालक भाई, ये सब चीज़ आप जब सीख जाओगे पशुपालक भाई तो अब धीरे धीरे फिर क्या होगा, आपका स्टेप बढ़ जाएगा। देखिए पशुपालक, आपकी भैंस जो है छः महीने तक दूध देगी कंटिन्यू, रेगुलरली आपको छः महीने तक दूध देगी भैंस। जब वो छः महीने तक दूध दे देगी, एक भैंस ने आपको छः महीने तक दूध दिया, हर भैंस ने यानी पाँच भैंस ने आपको छः महीने तक दूध दिया पशुपालक भाइयों, तब तक जो आपकी काफ है वो तो छः महीने की तैयार भी हो गई है, यानी कि आपके पास टोटल दस भैंस रेडी होने वाली है पशुपालक भाइयों। अब बात करते हैं पशुपालक भाइयों, यहाँ तक तो आपने चार टॉपिक समझ लिया। अब पांचवा टॉपिक में बात करते तो आपकी जब भैंस जिस दिन ब्याई है उसके नब्बे दिन तक आपकी भैंस हिट में आना चाहिए, यानी कि जो 90 दिन का टाइम है उसका आपकी भैंस हिट में आना चाहिए। 90 से इक्यानवे दिन नहीं होना चाहिए पशुपालक। अगर 90 से इक्यानवे दिन होता है तो समझ जाओ उसके अंदर कोई प्रॉब्लम है, फटाक से वेटनरी डॉक्टर को बुलाओ, उसका ट्रीटमेंट करवाओ कि मेरे भैंस हिट में नहीं आ रही है, क्या प्रॉब्लम है, आप कृपया चेक करें। तो आपको ये चीज़ भी नोट रखना है पशुपालक भाइयों। तो आपने यहाँ तक समझ गए। जब आपकी 90 दिन के बाद जब भैंस हिट में आएगी, आपने पांचों भैंस को सीमेन करवा दिया, यानी कि आपने सीमेन रखवा, एआई करवा दिया डॉक्टर से, आपके पास टोटल अब कितने भैंस हो गए हैं? दस भैंस तो आपको ऑलरेडी तैयार है और पाँच अगला तैयार है। पाँच में मान लो तीन काफ आएगी, जो तीन कटरियाँ तो आएगी, कम से कम दो तो कटरी आएगी, बारह तो हुए हमारे पास पशु। आपने लगाया कितना था? साढ़े चार लाख रुपए। साढ़े चार लाख रुपए आपने लगा के अपना फार्म स्टार्ट किया। ठीक पशुपालक, आपकी जो पांच कटरियाँ हैं, अगर पांच कटरियाँ अगर आपकी बिक जाती है, अगर एक एक लाख में बिकती है, अगर अच्छी नस्ल की है, तो पाँच लाख रुपए तो आपका पूंजी और रखा हुआ है हर हमेशा पशुपालक भाइयों। अठारह से बाईस महीना होते होते आपको पाँच लाख रुपया रखा हुआ है पशुपालक भाइयों। अब बात करते हैं छठे नंबर मुद्दे पे कि हमें इनकम कितना हो, क्योंकि हर कोई चाहता है भैया इनकम इनकम कितना हो। देखिए पशुपालक भाई, हर एरिया में दूध का रेट अलग अलग है। आप अगर लोकल में रेट दूध में डालते हो तो सत्तर रुपये में दूध जाता है। अगर आप जैसे कि मैं बिहार से हूँ, बिहार में मेरे पास सुधा डेयरी है, गंगा डेयरी है, अमृत डेयरी है, अमूल डेयरी है, तो उस सब का रेट अलग अलग होता है। एस एन एफ फैट पे वो रेट माना जाता है। मान लो आपके पास अगर एक भैंस ने बचत पूरा काट खूट के सब कुछ काट के उसने छः हज़ार रुपये बचत दिया आपको एक भैंस ने, तो पांच भैंस ने आपको कितना दिया? तीस हज़ार रुपये आपका हर मंथ का प्रॉफिट आपके जेब में आता है। अगर आप हर एक चीज़ काट दो, मजदूरी काट दो, उसके सब कुछ काट दो, तीस हज़ार रुपये आपके बचत आते हैं। तीस हज़ार नहीं तो मान लो कम से कम पच्चीस हज़ार रुपये तो आपको बचना ही बचना है पशुपालक भाइयों। तो पच्चीस हज़ार रुपये बच गया और हमने लगाया कितना था? साढ़े चार लाख रुपये पशुपालक भाइयों। तो यहाँ पे क्या होता है, छः महीने के दरमियान आप देखो कि छः महीने के दरमियान हमारे पास कितने हो रहे हैं, तकरीबन मान लो दो लाख से ऊपर आ चुके हैं, यानी कि हमारे पास दो लाख रुपए आ चुके हैं, प्लस में हमारी कटरी भी तैयार हो चुकी है, प्लस में हमारे भैंस भी रेडी हो चुकी है अगले ब्यात के लिए। तो आपके पास तो पूरा पूंजी बच गया पशुपालक भाइयों। तो इस चीज़ को अगर हम सही गाइडलाइन से करें पशुपालक भाइयों, पाँच भैंस अगर आप स्टार्ट करो dairy farm तो हंड्रेड परसेंट आप एक अच्छा किसान बन सकते हो, आप एक अच्छा dairy farm उद्योग कर सकते हो पशुपालक भाइयों। लेकिन शर्त कंडीशन ये है, आपको करना खुद से पशुपालक भाइयों, आप किसी लेबर भरोसे मत रहें, आपको खुद से चीज़ प्रॉपर गाइड करना है कि हमें कितना खाना देना है, कितना फीड देना है, कितने दूध पे हमें मात्रा पे इसको क्या क्या फीड देना है, हर एक चीज़ आपको खुद से करना हो पशुपालक भाइयों। हरा चारा में कितना देना है, भूसा कितना देना है। जब आप नई नई जब भैंस खरीद लाते हैं, कोई भी, चाहे कोई भी किसान जब भैंस खरीद लाते हैं, वो क्या करते हैं, अंधाधुंध उसको खाना देते हैं।
ये गलती आप बिल्कुल भी ना करें। वहाँ आप उसको टाइम टेबल खाना दें। टाइम टेबल खाने का मतलब, क्योंकि देखिए अगर आपके पास ज़्यादा ज़मीन है, आप भैंस को खुला छोड़ सकते हैं, वो चढ़ के आएंगे तो वहाँ पे जब वो चुगली चढ़ के आएंगी, अच्छे से घूम फिर के आएंगी, नदी उदी अगर आपके आसपास में है तो जहाँ से वो घूम फिर के आएंगी, चढ़ के आएंगी, आपका जो फिर उसको फीडिंग दोगे वहाँ पे सिर्फ आप सिर्फ थोड़ा सा अनाज दोगे, थोड़ा बहुत भूसा दो, वहाँ पे आपका फीड बचता है पशुपालक भाइयों। यानी कि मेरे कहने का मतलब है बाहर से तो चढ़ के आई है, आप उसको तकरीबन मान लो सात आठ किलो भूसा दे दो और उसके बाद उसको चार पाँच किलो अनाज दे दो आप, तो हरा चारा तो पूर्ति वहाँ से हो गया उसका कि जो चर के आई वहाँ से आपने हरा चारा उसने पूर्ति कर लिया। और आपके घर में भूसा है, आप वहाँ से उसको फीडिंग करा रहे हो, यानी कि जो उसका मिनरल्स विटामिन्स कैल्शियम है सब कुछ आप उसको दे रहे हो। तो आपने दोनों कंडीशन से आपने अप्लाई किया तो यहाँ पे आपका हरा चारा भी बचत हो गया, आपको हरा चारा मार्केट से खरीदना नहीं पड़ा। या फिर अगर आपके पास खेत है पशुपालक भाई तो आप हरा चारा अपने खेत से भी दे सकते हो। लेकिन भैंस को मैं सजेस्ट करूँगा अगर आप भैंस आप चराना जानते हो या आपकी भैंस चरने लायक है तो आप उसको चरा सकते हैं, या फिर वो खुद से चर के आपके घर में आ सकती है पशुपालक भाई, अगर आपके पास ज़्यादा स्पेस है तो। स्पेस नहीं है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं कि आप उसको नॉर्मली जिस तरह से हम लोग गाय को खाना देते हैं आप उस तरीके से भी दे सकते हैं। लेकिन भैंस को क्या है, आपको डेली नहलाना भी होता है पशुपालक भाइयों। तो ये जो तरीका है पशु, इस तरीके से आप अपना भैंस का फार्म खोल के आप अच्छा इनकम जनरेट कर सकते हैं पशुपालक भाइयों। तो प्रॉफिट तो आप समझ गए, आपको प्रॉफिट क्या है। लॉस में ये चीज़ है, आपको कटरी एक भी मरने नहीं देना है। आपको प्रॉफिट, दूध का प्रॉफिट मैंने बताया पच्चीस हज़ार रुपये अप्रोक्स आपको पाँच भैंस से बचना ही बचना है पशुपालक, किसी भी हाल में पच्चीस हज़ार रुपये आपको बचना ही है। तो पाँच भैंस से आपने पच्चीस हज़ार कमाया, साढ़े चार लाख का आपने भैंस खरीदा, आपने कटरी अठारह महीने में तैयार कर लिया पशुपालक हुए, पाँच लाख रुपए का वो आपका प्रॉफिट हो गया। फिर उसके बाद भैंस ने आप, भैंस को आपने एआई करवाया, भैंस ने एक फिर बच्चा दे दिया, तो आपके पास टोटल अगर ऐड किया जाए तो पंद्रह, दो से तीन साल होते होते आपके पास टोटल पंद्रह भैंस हो जाती है पशुपालक भाइयों। तो पंद्रह भैंस अगर आपके पास हो जाती है तो आप मल्टीप्लाई कर सकते हो। अगर मेरे पास साढ़े चार लाख रुपये लगाया हो, प्रॉफिट भी आप खुद जोड़ जोड़ के मैंने आपको बता दिया, तो आप इस हिसाब से देख सकते हो आपके पास प्रॉफिट है, नुकसान आपका नहीं है पशुपालन। लेकिन शर्त यही है कि आपके पास एक अच्छी नस्ल की भैंस होनी चाहिए, अच्छी क्वालिटी के भैंस होने चाहिए जो साढ़े छः महीने तक आपको दूध दे पशुपालक भाइयों, ताकि आपको जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट में रहे, लॉस में वो कभी भी ना जाए पशुपालक भाइयों। तो पशुपालक भाई इस तरीके से आप एक डेयरी फार्म खोल के एक अच्छा किसान के तौर पर अपना काम कर सकते हैं। और देखिए अधिक अगर प्राइस आपको पाना है दूध के लिए तो आप क्या करो, लोकल आपका जो मार्केट है, जो लोकल मिठाई का दुकान है, आप वहाँ पे खुद से आप दूध को वहाँ पे सेल कर सकते हैं पशुपालक भाइयों। तो वहाँ पे क्या हो, आपका दूध का रेट अच्छा मिलेगा, साथ साथ आपको क्या हो, आपको मार्केटिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी पशुपालक भाइयों। या फिर जो हम लोग बोलते उट्ठा दूध, उट्ठा दूध हम लोग उसको बोलते पशुपालक भाइयों। जैसे कि मेरे घर में भैंस है, कोई मेरे पास दो चार घर के आसपास बगल वाले आस पड़ोस में जो है बीस लीटर पच्चीस लीटर दूध अगर पर डे का मेरा सेल हो रहा है तो वो अलग इनकम प्रॉफिट होता है हमारे पास पशुपालक भाई। ये सब चीज़ प्रॉफिट वाली चीज़ है। साथ साथ देखिए पशुपालक भाइयों, आपको हर हमेशा एक वेटनरी डॉक्टर की ज़रूरत पड़ती है, वो आपको कॉन्टैक्ट नंबर रखना होगा। आप उस वेटनरी डॉक्टर का हर हमेशा कॉन्टैक्ट नंबर रखें। उसके लिए प्रॉपर एक अनाज का गोडाउन रखें, प्रॉपर आप अनाज खुद से तैयार करवाएं। मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है कि आपको फीड कैसे तैयार करना है। अगर आपको नहीं पता तो आप बोलो कमेंट सेक्शन में, आपके लिए स्पेशल वीडियो बना दूंगा कि फीड आपको कैसे बनाना है। ठीक पशुपालक भाइयों, फिर से मैं दोबारा एक अच्छी तरीके से वीडियो बना दूंगा प्रॉपर, उसके लिए जाके आपको सहूलियत मिले। तो ये जो तरीका है पशुपालक, इस तरीके से आप भैंस का फार्म खोल सकते हो, इससे आप अच्छा इनकम जनरेट कर सकते हो। ठीक पशुपालक भाइयों, I hope पशुपालक आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर दे अगर आप नया भैंस का डेयरी फार्म खोलना चाहते हो तो। तो धन्यवाद किसान भाई, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।